Hello friends, welcome to examhelplogger study channel. मेरा नाम है आशीष और आज हम बात करने वाले हैं उन स्टूडेंट्स के लिए जो कि commerce लेना चाहते हैं बट उन्हें ये पता नहीं है कि commerce फील्ड क्या है, commerce फील्ड में क्या होता है और कौन-कौन से सब्जेक्ट्स होते हैं, कैसे-कैसे स्टडी करनी है, या फिर अभी जो टेंथ जिन स्टूडेंट्स ने की है अभी उनके सामने ये दुविधा बनी हुई है, उनके सामने ये अभी भी क्वेश्चन है कि वो commerce को लें या फिर ना लें। सो, सभी के लिए ये जो जानकारी है आज मैं लेकर आया हूँ आपके लिए, सो that आपके जितने भी दिल में क्वेश्चंस हैं, सवाल हैं, वो सारे के सारे डाउट्स जो हैं वो क्लियर हो जाएं। मैंने पूरी कोशिश की है कि इस लेक्चर के अंदर, इस क्लास के अंदर मैं आपके सारे सवालों के जवाब दे पाऊँ, बट अगर फिर भी मुझसे कोई डाउट रह जाता है तो आप बेझिझक कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए, मैं पूरी कोशिश करूँगा कि आपकी पूरी सहायता कर सकूँ। तो चलिए देखते हैं। सबसे पहले हम ये समझते हैं कि commerce है क्या। commerce जो है, आप लोगों ने नाम सुना होगा बिज़नेस का, बिज़नेस, ठीक है। सो बिज़नेस की एक तरह से पढ़ाई कह सकते हैं हम commerce को। commerce क्या है, एक पढ़ाई है कि बिज़नेस को किस प्रकार से मैनेज किया जा सकता है, बिज़नेस को किस प्रकार से और अच्छे तरीके से चलाया जा सकता है। देखिए, बिज़नेस जो है वो तो पहले से भी होते चले आए हैं, बट अब जो है, अब इतना ज़्यादा बिज़नेस के बारे में सब लोग ध्यान देने लगे हैं कि उसको स्टडी बना बना के धीरे धीरे नई नई फील्ड्स जो हैं वो आगे आती जा रही हैं, नई नई स्टडी आती जा रही है, सो that business में अच्छा कर सके लोग, सीखे हुए लोग बिज़नेस के अंदर आए, सो that उसको बहुत ज़्यादा ग्रो करने में उनकी सहायता कर सके। तो हम ये समझते हैं कि बिज़नेस जो है एक तरह से मान के चलते हैं हम कि commerce जो है बिज़नेस की पढ़ाई है, यानी कि जब आप commerce फील्ड में आएंगे तो आपको बेसिकली बिज़नेस के बारे में ही सीखना है। बिज़नेस पॉइंट ऑफ व्यू से ये पूरा का पूरा जो commerce की फील्ड है ये बिज़नेस की ही फील्ड है। जिस प्रकार से साइंस जो होती है एक्सपेरिमेंट्स की फील्ड होती है, उसमें अलग-अलग चीज़ें होती है, केमिस्ट्री अलग होता है, बायो अलग होता है, फिजिक्स अलग होता है, इसी प्रकार से commerce जो है ये पूरी रिलेट करती है बिज़नेस से। यानी कि जिस दिन से आपने commerce ले ली उस दिन से आपका नाता जो है वो मनी शब्द यानी कि पैसे से जुड़ गया, क्योंकि बिज़नेस का एक ही एक मोटिव होता है, पैसा कमाना, प्रॉफिट कमाना, ठीक है ना। तो मैं आपको बताता हूँ कि इसकी ज़रूरत क्यों पड़ी और इसके अंदर आपको क्या-क्या पढ़ना पड़ेगा। सो बिज़नेस के अंदर वो स्टूडेंट्स ज़्यादा आ सकते हैं जिनकी जिनकी दिलचस्पी जो है वो किस में है, बिज़नेस के अंदर है। commerce के अंदर वो स्टूडेंट्स आ सकते हैं जिन जिनकी दिलचस्पी जो है, जिनका इंटरेस्ट जो है वो किसके साथ है, बिज़नेस के साथ है, जो कि बिज़नेस करना अच्छा लगता है और बिज़नेस फील्ड उनको बहुत अच्छी लगती है। अब इसके अंदर भी आपको क्या-क्या पढ़ना पड़ेगा आप ये देखिए। सबसे पहले आ जाता है हमारा, देखिए तीन इसके जो मेन जो सब्जेक्ट्स कह लीजिए आप, तीन इसके हेड्स होते हैं जो कि बाद में जाकर पूरा एक कोर्स बन जाते हैं। अभी क्लास इलेवेंथ के अंदर तो आपको ये तीन चार जो सब्जेक्ट्स हैं जो कि मेन commerce stream के मेन सब्जेक्ट्स हैं, ये आपको डील करने पड़ेंगे। और बाद में जाकर फिर आप जब आगे की कॉलेजेस में जाएंगे, कॉलेजेस में आगे जाकर पढ़ाई करेंगे, तो इन्हीं फील्ड के अंदर आपको पढ़ाई करनी है, वो फैसला आपका होगा, आपको चूज़ करना होगा। मैं सब कुछ आपको बता देता हूँ। देखिए, बिज़नेस के अंदर हमें क्यों आवश्यकता हुई commerce की, कि बिज़नेस के अंदर हमें मैनेज करना होता है चीज़ों को, किस प्रकार से हम अपनी चीज़ों को मैनेज करें सो that हमारा जो प्रॉफिट है वो बहुत ज़्यादा बन जाए, यानी कि एक हद से ज़्यादा हमें प्रॉफिट, एक अच्छा प्रॉफिट हम कमा सकें सेम रिसोर्सेज को यूज़ करके। सो इसीलिए मैनेज करना चीज़ों को बहुत ज़रूरी होता है। accountancy का मतलब क्या होता है? accountancy इसके अंदर एक सब्जेक्ट है, उसका मतलब क्या होता है कि अब देखिए बिज़नेस तो हमने कर लिया, लेकिन बिज़नेस की जितनी भी ट्रांजेक्शन्स होती हैं, ज़ाहिर सी बात है वो पैसे के अंदर होती है, कितना माल आया, कितना माल गया और कितने पैसे आए, उसको कितने पैसे देने हैं। तो ये सारी की सारी जितनी भी ट्रांजेक्शन्स होती हैं ये कैसे होती है? पैसों के अंदर होती है। अब उसके लिए हमें ज़रूरत पड़ी कि हम अच्छी तरीके से एक एक चीज़ को रिकॉर्ड करें ताकि हमसे कोई भी गलती ना हो जाए और हमारा नुकसान ना हो जाए। तो इसके लिए accountancy जो है, अकाउंट्स जो हैं, जिस प्रकार से आपने सुना ही होगा कि बैंक में बैंक वाले अकाउंट बनाते हैं, खाता बनाते हैं, तो ये इसके अंदर अकाउंट्स बनाए जाते हैं, अकाउंट्स प्रिपेयर किए जाते हैं। इसके अंदर और भी बहुत सारे प्रैक्टिकल चीज़ें हैं। accountancy जो है, मैनेजमेंट जो है, कह सकते हैं हम थ्योरेटिकल सब्जेक्ट है, बट accountancy जो है वो प्रैक्टिकल है और कुछ पार्ट उसमें ट्वेंटी टू थर्टी परसेंट जो है वो थ्योरेटिकल है। सो accountancy डील करता है हम किस प्रकार से अपनी बिजनेस के अंदर जो ट्रांजैक्शन हो रही है पैसों में उसको रिकॉर्ड कर रहे हैं, उसको सावधानी से दिखा रहे हैं ताकि कोई भी घपला ना हो जाए, कोई भी ऐसी चीज़ ना हो जिसकी वजह से हमें लॉस उठाना पड़े। तो इसका बहुत ज़्यादा अहम रोल है commerce के अंदर। अब उसके बाद बात कर लेते हैं हम economics की। economics भी एज एक सब्जेक्ट है, अगर इसके लिए सेपरेट वीडियो भी आप लोगों के लिए प्लेलिस्ट में डला हुआ है, अगर आप चाहते हैं economics क्या है इसके बारे में पूरा जानना तो आप प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं। वैसे तो हमारे प्लेलिस्ट में commerce फील्ड से रिगार्डिंग बहुत सारी वीडियोस आपको मिल जाएंगे और बहुत सारी वीडियोस जो commerce कोर्स से रिलेटेड है, चैप्टर्स की रिवीजन है, पूरे पूरे सिलेबस की रिवीजन है, वो आने वाली है। बहुत सारी तो ऑलरेडी डली हुई हैं प्लेलिस्ट में, बट जो आने वाली भी हैं सो वो भी आपसे मिस ना हो जाए, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा इसके लिए। चलिए आगे देख लेते हैं। अब मैनेजमेंट आप जब पढ़ेंगे, accountancy और economics जब आपके पढ़ेंगे, अभी मैं maths की बात नहीं कर रहा हूँ इसमें, क्योंकि बहुत सारे लोग इसमें इंटरेस्टेड होते हैं कि maths भी लेना है, बहुत सारे लोग maths नहीं लेते हैं, वो एक अलग बात है।
सो मैनेजमेंट के अंदर जब हम पढ़ते हैं, वैसे तो ये इलेवन ट्वेल्थ में तो हमें तीनों ही पढ़ने पड़ेंगे, बट आगे जाकर जो फील्ड है वो अलग हो जाती है। जिस प्रकार से फिज़िक्स, केमिस्ट्री, बायो अलग फील्ड हो जाती है, फिर आगे जाकर साइंस वाले कोई इंजीनियर बनता है, कोई डॉक्टर बनता है, उसी तरीके से commerce में भी अलग अलग फील्ड हो जाती हैं। जैसे कि मैनेजमेंट की अगर मैं बात करूँ तो मैनेजमेंट के अंदर कौन कौन से कोर्सेज़ होते हैं, जैसे कि आपने नाम सुना होगा M B A, B B A, B M S, ये सारे के सारे मैनेजमेंट के कोर्सेज़ हैं। आपको कॉलेज में जाकर आपको चूज़ करना है कि आप कौन सा कोर्स करना चाहते हैं। मैनेजमेंट का सीधा साधा मतलब क्या है कि चीज़ों को इस तरह से मैनेज करना कि आपके जो रिजल्ट्स हैं वो सबसे अच्छे आएँ। उसके बाद हम देख लेते हैं accountancy के अंदर हमें कौन-कौन से कोर्स पढ़ने को मिलेंगे। ज़्यादातर अकाउंट्स के हमें कोर्स पढ़ने को मिलेंगे इसमें, जो कि प्रैक्टिकल पर आधारित होंगे, जैसे कि bcom ऑनर्स हो गया, bcom हो गया, एम कॉम हो गया, ठीक है ना। अगर आप प्रोफेशनल कोर्स में जाना चाहते हैं, सी ए, सी एस वगैरह करना चाहते हैं तो वो भी आप कर सकते हैं। इनका फ़ायदा और एम बी ए फाइनेंस में भी कर सकते हैं। इनका फ़ायदा ये रहता है प्रोफेशनल कोर्सेज़ का। अगर आप चाहेंगे कि इसके बारे में मैं सेपरेट क्लास लूँ तो मैं सेपरेट क्लास भी ले लूँगा, बट आप कमेंट बॉक्स में मुझे कमेंट कर कर बताइए कि आप इनके बारे में, इन विषयों के बारे में जानना चाहते हैं। अच्छा, प्रोफेशनल कोर्सेज़ का एक सबसे अच्छा बेनिफिट क्या होता है कि इसमें क्या होता है, आप कहीं पर जॉब भी कर सकते हैं कंपनीज़ वगैरह में, या फिर आप अपना खुद का भी बिज़नेस चला सकते हैं, खुद का भी प्रोफेशन रन कर सकते हैं, खुद का भी ऑफिस खोल सकते हैं। जिस प्रकार से एक डॉक्टर होता है वो किसी हॉस्पिटल में भी काम कर सकता है और अपना खुद का भी क्लिनिक चला सकता है। अब आगे बात आ जाएगी economics की, तो economics के अंदर आप बी ए इको ऑनर्स करते हैं और एम ए करते हैं, पोस्ट ग्रेजुएशन डिग्री करते हैं economics में। उसके बाद हम बात करें तो अगर ये सब हम लोगों ने कर लिया तो इसमें फ्यूचर क्या है हमारा, हमें जॉब किस किस प्रकार की मिलेगी, कैसे कैसी जॉब मिलेगी। सो जॉब वगैरह काफ़ी अच्छी होती हैं इसमें, और जो आपका करियर होता है, फ्यूचर होता है, वो बहुत ज़्यादा ब्राइट होता है। इसमें चिंता करने वाली बात नहीं है, क्योंकि ये है ही पैसों वाली फील्ड, यानी कि जहाँ commerce शब्द जुड़ गया तो वहाँ मनी जुड़ गया। सो इस बात की तो चिंता आप मत कीजिए, ये है ही पैसों वाली। अगर आप अच्छे तरीके से पढ़ते हैं, आप अपने अंदर स्किल्स डेवलप करते हैं और बहुत मन लगाकर चीज़ों को सीखते हैं, तो नो डाउट इस फील्ड के अंदर बहुत ज़्यादा पैसा है। सो जॉब मैं बता रहा था आपको किस किस प्रकार की आपको जॉब जो है वो आगे करने को मिल सकती हैं। जैसे कि अगर देखा जाए तो कंपनीज़ वगैरह में commerce फील्ड के लिए काफ़ी अच्छे अपॉर्चुनिटीज़ होती हैं। बैंक्स में अधिकतर commerce फील्ड को काफ़ी प्राथमिकता दी जाती है, प्रेफरेंस दी जाती है, और बहुत सारी फील्ड्स जो बैंक्स वगैरह में ऐसी होती हैं जो कि स्पेशली निर्धारित होती है commerce के लिए ही। उसके बाद अगर हम बात करें गवर्नमेंट में भी, गवर्नमेंट की भी कई सारी जॉब्स ऐसी होती हैं जिसमें स्पेशली commerce को प्राथमिकता दी जाती है। प्रोफेशन की अगर मैंने बात की, सी ए सी एस की मैंने बात की, अगर आप प्रोफेशन कोर्स करते हैं, प्रोफेशनल कोर्स करते हैं, सो उसमें भी आपका करियर बहुत अच्छा बन सकता है। उसके बाद अगर हम बात करेंगे एक और ऑप्शन यहाँ पर बन जाता है, जैसे कि जो लोग शेयर मार्केट में इंटरेस्टेड होते हैं, ठीक है, वो भी commerce की अगर जिसको अच्छा ज्ञान है तो वो शेयर मार्केट में जल्दी एंटर कर सकता है और बहुत अच्छा शेयर मार्केट के अंदर पैसा कमा सकता है। जितने भी फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस होते हैं, सो वहाँ पर भी commerce की समझ जो है वो आपको बहुत सहायता देती है अच्छा अपना करियर बनाने में। जैसे कि एल हो गया, सेबी हो गया, आरबीआई हो गया, ये बड़े-बड़े वो संस्थान के एग्जाम्पल्स हैं जो कि स्पेशली commerce के लिए ही, commerce की फील्ड में ही जॉब्स निकालते हैं। उसके बाद अगर मैं बात करूँ मैनेजमेंट के अंदर और अकाउंट्स, अगर मैनेजमेंट प्लस अगर हम कंप्यूटर को ले लेते हैं, आईटी को ले लेते हैं या फिर अकाउंट्स और आईटी को ले लेते हैं तो बहुत अच्छा कॉम्बिनेशन बनता है कंपनीज़ के अंदर। अगर आप लोगों ने अकाउंट्स, कोई भी अकाउंट्स का कोर्स किया हुआ है और साथ में आपने कंप्यूटर किया है, आईटी किया है, कोई अच्छा कोर्स किया है, तो कंपनीज़ के अंदर आपको बहुत अच्छे पैकेजेस मिल जाते हैं। वहीं अगर मैं बात करूँ, ज़रूरी नहीं है कि इन्हीं सभी क्षेत्रों में आपको commerce की जॉब मिलेगी, आपको अदर क्षेत्रों में भी commerce की जॉब जो है वो देखने को मिल सकती है। जैसे कि अगर मैं बात करूँ अदर, हर जगह पर मैनेजमेंट की तो आवश्यकता होती ही होती है, चाहे वो हॉस्पिटल हो, चाहे वो बैंक हो, चाहे वो कोई भी इंजीनियरिंग कंपनी क्यों ना हो, हर जगह पर आपको अकाउंट्स की, अकाउंटेंट की, मैनेजमेंट की आवश्यकता होती होती है, क्योंकि अब सारी चीज़ें जो हैं वो व्यावसायिक हो गई हैं, कमर्शियल हो गई हैं। सो वहाँ पर ज़रूरत पड़ेगी पड़ेगी। जैसे कि अकाउंटेंट की जॉब्स वगैरह मिल जाती हैं हॉस्पिटल में और अदर जगहों पे एफसीआई जो है गवर्नमेंट डिपार्टमेंट है वहाँ पर भी मिलती है, आईटी कंपनीज़ जो हैं वहाँ पर भी commerce के लिए बहुत अच्छा स्कोप रहता है, ठीक है ना। सो, ये थी सारी लेटेस्ट जानकारी कि आपको commerce के बारे में मैंने एक थोड़ा ओवरव्यू देने की कोशिश की आपको कि commerce क्या होता है, commerce आपको क्यों लेनी चाहिए और अगर आपका इन सब चीज़ों में इंटरेस्ट है, मतलब मैंने ये बताने की कोशिश की कि आप आगे जब जाएंगे आपको तो क्या-क्या आपको अपॉर्चुनिटीज़ क्रिएट होंगी। और commerce, क्योंकि स्टूडेंट्स को पता ही नहीं होता है हम commerce क्यों ले रहे हैं और commerce है क्या, इसमें क्या-क्या पढ़ने को मिलेगा हमें, क्या-क्या चीज़ें हमें फेस करनी पड़ेगी, क्या-क्या जॉब्स हमें देखनी पड़ेंगी, क्या-क्या सब्जेक्ट्स हैं और कौन-कौन से हमें कोर्सेज़ आगे कॉलेज में जाकर हमें करने को मिलेंगे। सो ये चीज़ें बच्चों को पता नहीं होती हैं। सो आई होप आपको काफ़ी हेल्पफुल लगा होगा ये, और आपने अगर फिर भी आपके कोई डाउट्स रह जाते हैं तो आप बेझिझक मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा, मैं पूरी कोशिश करूँगा आपकी सहायता करने की। सो चलिए अब मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में किसी नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।